हेलो दोस्तों, मैं Subhash Choudhary आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, हम बात कर रहे थे BPCCHN के पेपर्स के बारे में। जो हमने previous paper discuss किया था वो था बी एन एस जीरो इकतालीस यानी कि फाउंडेशन ऑफ कम्युनिटी हेल्थ। मैं आपको फिर से बता दूं, जो बी एन एस जीरो इकतालीस सब्जेक्ट कोड है, इससे हमने दो पेपर डिस्कस कर लिए हैं जो 2020 के एग्जाम्स में पूछे गए हैं, यानी कि 140 क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिए हैं। जो भी दोस्त आर यू एच एस से BPCCHN का कोर्स अभी कर रहे हैं वो सभी इन 140 क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ लेना। इनमें से क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा रिपीट होंगे, चाहे क्वेश्चन 20 हो चाहे 30 हो, लेकिन रिपीट इनमें से ज़रूर हो जाएंगे। तो दोस्तों आपको ये दोनों पेपर्स पढ़ने हैं। कहाँ से पढ़ेंगे आप? आपको जाना है प्लेलिस्ट के अंदर, और प्लेलिस्ट के अंदर जाकर वहाँ पर आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी जिसका नाम होगा BPCCHN exam papers. वहाँ से दोनों पेपर्स आपको मिल जाएंगे। आज जो हम पेपर डिस्कस करने वाले हैं, सब्जेक्ट कोड है बी एन एस जीरो बयालीस, सब्जेक्ट का नाम है PRIMARY HEALTH CARE IN COMMON CONDITIONS। दोस्तों यहाँ पर जो ये एग्ज़ाम हुआ था ये फरवरी 2021 में हुआ था। इसमें भी टोटल 70 क्वेश्चंस है। आज के इस पार्ट के अंदर हम 35 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और जो रिमेनिंग क्वेश्चंस बच जाते हैं वो आपको नेक्स्ट पार्ट के अंदर बहुत जल्द मिल जाएंगे। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर लेना ताकि आपको हर एक लेटेस्ट वीडियोज़ के अपडेट जल्द से जल्दी मिलते रहे। दोस्तों आप वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा जो CCHN का कोर्स अभी कर रहे हैं और जो आगे करने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इसमें टोटल ड्यूरेशन यानी कि इस पेपर में टोटल ड्यूरेशन तीन घंटे की दी गई थी। ये सेवेंटी नंबर का पेपर है, इसमें टोटल सेवेंटी क्वेश्चंस पूछे गए हैं। आज हम थर्टी फाइव क्वेश्चंस डिस्कस कर लेते हैं फटाफट से। देखिए पहला क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, the major complication of cholera is. Cholera का मेजर कॉम्प्लिकेशन क्या होगा ये आपको सिंपली पूछा गया है। दोस्तों कोलेरा में क्या होता है, डायरिया होता है। डायरिया की वजह से क्या होगा, बॉडी में फ्लूइड का लॉस होगा। और सीधी सी बात है, अगर बॉडी में कंटिन्यूस फ्लूइड का लॉस हो रहा है तो क्या हो सकता है कोलेरा की वजह से, डिहाइड्रेशन। तो यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर कर देना option first dehydration. Next question देखिए, क्रॉनिक हेपेटाइटिस रिजल्ट्स फ्रॉम, यानी कि एक होता है एक्यूट हेपेटाइटिस, एक होता है क्रॉनिक हेपेटाइटिस। तो जो क्रॉनिक हेपेटाइटिस है वो किन की वजह से होता है या फिर कौन से टाइप की हेपेटाइटिस की वजह से होता है। यहाँ पर दोस्तों आपको करेक्ट आंसर कर देना ऑप्शन फोर्थ, हेपेटाइटिस सी। अब मैं आपको एक बात और बता देता हूँ यहीं पे, जो हेपेटाइटिस बी है, हेपेटाइटिस बी एंड सी दोनों ही टाइप के जो हेपेटाइटिस होते हैं वो क्रॉनिक हेपेटाइटिस कोज करते हैं, यानी क्रॉनिक हेपेटाइटिस कोज करने की ये क्षमता रखते हैं। दोस्तों यहाँ पर हेपेटाइटिस सी ऑप्शन में दिया गया है, अगर आपको यहाँ पर हेपेटाइटिस बी ऑप्शन में दे दे तो फिर आप क्या करेंगे, आपको वहाँ पर करेक्ट आंसर कर देना hepatitis B. Question same as it is है, ऑप्शंस यहाँ पे सी की जगह बी दे दिया गया है, तो आपको फिर हेपेटाइटिस बी वहाँ पे करेक्ट आंसर कर देना है। ओके, अब आपको किसी भी प्रकार के यहाँ पर कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, About 90% of upper respiratory tract infections are caused by. 90% जो भी अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस होते हैं वो किसकी वजह से कोज होते हैं, किस कौन से अब बैक्टीरिया वायरस जो भी है, मतलब जो भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है उनमें से कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से 90% U R T I, U R T I यानी कि अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस होते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर कर देना ऑप्शन थर्ड वायरस। वायरस से मोस्टली सबसे ज़्यादा अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, typical characteristics of sinusitis are all except. जो साइनोसाइटिस है इसके सभी क्या है, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है, एक को छोड़कर। एक्सेप्ट यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, ऑप्शंस देख के आपको पता चल ही गया होगा। यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना है option fourth skin rash. Sinusitis में स्किन रैशेज डेवलप नहीं होते। बाकी जो ऑप्शंस दिए गए हैं, नोज ब्लॉक हो जाएंगे, ईयर है और उसमें फुलनेस फील होगी पेशेंट को और कफ आएगा। ये साइनोसाइटिस की क्या करेक्टरिस्टिक्स है या क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, exact cause of aplastic anaemia is said to be related to. आपको पूछा गया है कि जो एप्लास्टिक एनीमिया है उसका एग्जैक्ट कॉज क्या हो सकता है या किससे रिलेटेड है, ये सिंपली आपको पूछा गया है। दोस्तों यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना है। यहाँ पर कुछ सिस्टम्स के नाम दे रखे हैं, यहाँ पर आपको आंसर करना है ऑप्शन थर्ड इम्यून सिस्टम। जो एप्लास्टिक एनीमिया उसका एग्जैक्ट कॉज किससे रिलेटेड है, इम्यून सिस्टम से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, antibiotic use as first line drug of cystitis is. यानी पेशेंट आपके पास में आया सिस्टाइटिस का और आप as a community health officer वहाँ पे आप उसको एंटीबायोटिक प्रोवाइड कर रहे हैं, तो आप कौन सी फर्स्ट लाइन ड्रग एंटीबायोटिक उस पर्सन को आप दोगे। दोस्तों यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर कर देना है ऑप्शन फर्स्ट कोट्रीमोक्साजोल। जो कोट्रीमोक्साजोल है ये एंटीबायोटिक फर्स्ट लाइन ड्रग होती है सिस्टाइटिस के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, pink eye is related to disease of. देखिए पिंक आईज कौन सी डिजीज से रिलेटेड है, ये सिंपली आपको पूछा गया है। यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर कर देना है ऑप्शन फर्स्ट कंजक्टाइवा। जो कंजक्टाइवा की डिजीज कंडीशंस होती हैं उनसे रिलेटेड है पिंक आई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, SAFE strategy develop developed by W H O यानी कि World Health Organization is for treatment of. जो सेफ स्ट्रेटजी है ये डब्ल्यू एच ओ ने डेवलप की है, तो ये किसके ट्रीटमेंट के लिए डेवलप की है। दोस्तों यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर कर देना ऑप्शन थर्ड यानी कि ट्रेकोमा। जो ट्रेकोमा है उसको ट्रीट करने के लिए सेफ स्ट्रेटजी यूज की जाती है जो डब्ल्यू एच ओ ने डेवलप की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब febrile seizures most frequently occurs in children of ages. जो फेब्राइल सीजर्स होते हैं उसके मतलब जो फेब्राइल सीजर्स होते हैं वो मोस्टली कौन सी एज के बच्चों के अंदर मोस्टली देखने को मिलते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना ऑप्शन थर्ड बिलो सिक्स ईयर। जो छः साल से कम के बच्चे होते हैं उनमें मोस्टली फेब्राइल सीजर्स आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर राइस से क्वेश्चन पूछा गया, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पे ये टर्म भी आपको याद रखनी है, rest, ice, compress and elevate, यानी कि RICE is commonly utilised for first aid of. आपको पूछा गया राइस, ये चावल वाला राइस नहीं है। यहाँ पर देखिए राइस का मतलब rest, ice, compress and elevate. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ से आपको एक वर्ड भी पूछा जा सकता है कि राइस के अंदर सी का मतलब क्या होता है, आई का मतलब क्या होता है, ई का मतलब क्या होता है। यहाँ पर आपको पूछा गया जो राइस है वो कॉमनली कौन से कंडीशन के अंदर फर्स्ट एड के रूप में इसको यूज़ में लिया जाता है। दोस्तों यहाँ पर जो आपको करेक्ट आंसर करना वो क्या करना, ऑप्शन फर्स्ट स्प्रेन्स। जो स्प्रेन जब भी किसी पर्सन को होता है तो उसमें जो टेक्निक एक यूज़ ली जाती है जिसको हम बोलते हैं राइस टेक्निक। कौन सी टेक्निक? राइस टेक्निक। यानी स्प्रेन किसी पर्सन को होता है तो उसको रेस्ट प्रोवाइड करेंगे, आइस से सेक करेंगे, कंप्रेशन देंगे और साथ ही जहाँ पर स्प्रेन हुआ है उसको उससे पैर को या फिर उस हाथ को क्या कर देंगे, एलिवेट कर देंगे। तो ये काम आपको करने हैं, ये फर्स्ट एड रहेगा स्प्रेन का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, all of the following are climatogeli climatological hazards except. देखिए यहाँ पर जो भी आपको दिए गए हैं ये सभी क्या है, क्लाइमेटोलॉजिकल हैजार्ड्स है, एक को छोड़कर। तो यही तो एक को छोड़ना है, वो कौन सा छोड़ना है ये आपको पूछा गया है। यहाँ पर आपको जो करेक्ट आंसर करना वो क्या करना है, ऑप्शन डी पैंडेमिक। पैंडेमिक किसी भी प्रकार का कोई क्लाइमेटोलॉजिकल क्या नहीं है, हैजार्ड्स नहीं है। बाकी जो आपको ऑप्शंस दिए गए हैं सभी क्या है, क्लाइमेटोलॉजिकल हैजार्ड्स। दोस्तों मैं फिर बता रहा हूँ, यहाँ पर क्वेश्चन एक्सेप्ट से जरूर पूछा गया है, लेकिन आपको यही क्वेश्चन यहाँ पर ऑल ऑफ द फॉलोइंग ना देकर सिर्फ आपको पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा एक क्लाइमेटोलॉजिकल हैजार्ड्स का एग्जाम्पल है या फिर क्लाइमेटोलॉजिकल हैजार्ड्स को इंडिकेट करता है। तो फिर आपको इन तीनों ऑप्शंस में से सिर्फ आपको एक ऑप्शन मिलेगा जो आपको करेक्ट करना होगा। तो सिंपली इन क्वेश्चंस का ऐसे आप ध्यान जरूर रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक global disaster is the one which effects या अफेक्ट्स। जो ग्लोबल डिजास्टर है वो मोस्टली किसको अफेक्ट करता है? एक ऑप्शन आपको यहाँ से चूज करना है कि ये जो ग्लोबल डिजास्टर है कि इसको क्या करता है, अफेक्ट करता है। यहाँ पर जो आपको करेक्ट आंसर करना है वो क्या करना है, ऑप्शन फोर्थ, एंटायर प्लेनेट। जो एंटायर प्लेनेट है उसको अफेक्ट कौन करता है, ग्लोबल डिजास्टर, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the component which is not covered in R M N C H plus A approaches is. एक प्रोग्राम है जिसका नाम है R M N C H plus A programme. यहाँ पर आपको पूछा गया है कि कौन सा कंपोनेंट है जिसको R M N C H A plus A programme जो है वो कवर नहीं करता है। अगर आपको इसका फुल फॉर्म आता है तो आप इस क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व कर दोगे, अगर आपको इसका फुल फॉर्म ही नहीं पता है तो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाओगे। तो चलिए, आर एम एन सी एच होता क्या है? देखिए, आर एम एन सी एच का मतलब होता है reproductive maternal newborn child and health and adolescence, यानी कि जो रिप्रोडक्टिव मैटरनल चाइल्ड New new born child health जो केयर है और साथ ही जो एडोलसेंट हेल्थ केयर है, ये इसका फुल फॉर्म होता है। अब यहाँ पर देखिए ऑप्शंस में, यहाँ पर जो आपको करेक्ट आंसर करना हो क्या करना, option second geriatric health. Geriatric health को यहाँ पर इंक्लूड नहीं किया जाता है, यानी कि ये R M N C H plus एक का क्या नहीं है, कंपोनेंट नहीं है। यहाँ पर मैंने बोला है रिप्रोडक्टिव, तो ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आ गया। न्यू बोर्न का मैंने आपको बोल ही दिया है, और जो सी है उसका मतलब क्या है, चाइल्ड हेल्थ। तो अगर आपको R M N C H plus A program का फुल फॉर्म याद है तो ऐसे क्वेश्चंस आप इजीली सॉल्व कर पाओगे। तो यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना option second geriatric health. Next question देखिए, adolescent health clinic is held at P S C on. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये आपने पहली बार सुना होगा कि जो पी एस सी है वहाँ पर जो हेल्थ क्लिनिक दी जाती है, यानी एडोलसेंट्स होते हैं उनको जो हेल्थ क्लिनिक दी जाती है वो पीएससी पे कब दी जाती है या फिर कब देनी चाहिए, ये आपको सिंपली पूछा गया है। यहाँ पर आपको जो करेक्ट आंसर करना है वो क्या करना है, ऑप्शन फर्स्ट वीकली बेसिस। जो भी एडोलसेंट्स होते हैं उनको पीएससी पे जो हेल्थ क्लिनिक प्रोवाइड की जाती है वो वीकली बेसिस पे दी जानी चाहिए, ये आपको करेक्ट आंसर करना है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, yellow colour code on dashboard of health management information system यानी कि H M I S indicate. जो H M I S portal है यानी कि हेल्थ मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम का एक पोर्टल है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट का पोर्टल है जहां पर डाटाज क्या करने होते हैं, अपलोड करने होते हैं। इसमें येलो कलर कोड का एक डैशबोर्ड होता है जो किसको इंडिकेट करता है ये आपको पूछा गया है। दोस्तों यहाँ पर जो आपको करेक्ट आंसर करना हो क्या करना, ऑप्शन बी यानी ऑप्शन सेकेंड प्रॉमिसिंग स्टेट, यानी कि जो येलो कलर कोड है डैशबोर्ड का वो किसको इंडिकेट करता है, प्रॉमिसिंग स्टेट को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Second antenatal visit must occurs at, यानी कि जो सेकंड एंटीनेटल विजिट होता है वो कब करवाना चाहिए या फिर कब सेकंड एंटीनेटल विजिट करते हैं। यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना है option second fourteenth to twenty six week, यानी चौदह से छब्बीस वीक के अंदर सेकंड एंटीनेटल विजिट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a pregnant woman with anaemia needs to take at least following number of tablets of I F E यानी iron and folic acid during pregnancy. कोई एक प्रेग्नेंट वुमेन है जिसको एनीमिया हो रखा है, उसको I F E यानी आयरन एंड फॉलिक एसिड की टैबलेट्स देनी है प्रेगनेंसी के दौरान। अब आपको ये पूछा गया कि कितनी टैबलेट उस प्रेग्नेंट वुमेन को खानी चाहिए प्रेगनेंसी के दौरान। दोस्तों यहाँ पे आपको जो करेक्ट आंसर करना हो क्या करना, ऑप्शन थर्ड 200 यानी 200 टैबलेट उस प्रेग्नेंट वुमन को लेनी ही लेनी चाहिए I F A की, जब उसके अंदर एनीमिया है तो ये तो टैबलेट खानी ही पड़ेगी उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Simple carbohydrates include all except, यानी यहाँ पर एक को छोड़कर बाकी सभी क्या है सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स के अंदर इंक्लूड किए गए या फिर सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स के क्या है एग्जाम्पल है। दोस्तों यहाँ पर जो आपको करेक्ट आंसर करना है वो क्या करना है, ऑप्शन बी केक्स। जो केक होते हैं उनके, उनको छोड़कर बाकी जो ऑप्शंस दिए गए हैं फ्रूट्स, स्वीट्स, पिज्जा, ये सभी क्या है सिंपल कार्बोहाइड्रेट के क्या है एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, all are true about levothyroxine sodium except. देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया कि जो लिवोथायरोक्सिन सोडियम है उसको लेकर सभी क्या है स्टेटमेंट सही दिए गए हैं एक को छोड़कर। यहाँ पर भी एक्सेप्ट से क्वेश्चन है, तो यहाँ पर जो आपको करेक्ट आंसर करना है वो क्या करना है, ऑप्शन डी यानी कि फोर्थ, यानी patient must eat immediately after taking medicine, यानी पेशेंट जो मेडिसिन ले रहा है उसको खाना खाने के बाद में ये मेडिसिन नहीं लेनी है। ये स्टेटमेंट मतलब ये इसमें दे रखा है कि खाना खाने के बाद इमीडिएटली आपको मेडिसिन लेनी है, तो ये क्या है स्टेटमेंट गलत है। लिवोथायरोक्सिन जो सोडियम है वो एम्प्टी स्टोमक ली जाती है, यानी खाली पेट इस टैबलेट को लिया जाता है और सुबह ही इसको दिया जाता है, और ये ड्रग ऑफ चॉइस होती है हाइपोथायरॉयडिज्म की। देखिए यहाँ पे जो तीन ऑप्शंस दिए गए हैं ये बिल्कुल सही है। लिवोथायरोक्सिन सोडियम के लिए drug of choice for hypothyroidism must be taken orally and should be taken in the morning. Morning में ली जाती है, ओरली इस टेबलेट को लिया जाता है, ये ड्रग ऑफ चॉइस है हाइपोथायरॉयडिज्म की, और एम्प्टी स्टोमक इस टेबलेट को दिया जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, duration of fourth stage of labour is. यहाँ पर आपको थोड़ा सा कन्फ्यूजन जरूर होगा क्योंकि बहुत सारे बुक्स में वन टू टू हाउस दे रखा है, लेकिन मिनिमम हम माने कि जो फोर्थ स्टेज है उसका ड्यूरेशन, जो फोर्थ स्टेज ऑफ लेबर है उसका ड्यूरेशन की बात करें तो मिनिमम वन आवर तो होना ही होना चाहिए। तो यहाँ पर जो आपको सिंपली करेक्ट आंसर करना है वो क्या करना है, वन आवर। बाकी आप बुक्स में जब आप पढ़ेंगे तो वन टू टू आवर्स आपको वहाँ पर पढ़ने को मिलेगा। तो मैक्सिमम टू आवर्स होते हैं, लेकिन मिनिमम एक घंटा तो रखेंगे ही रखेंगे फोर्थ स्टेज ऑफ लेबर के अंदर। तो यहाँ पर जो ड्यूरेशन आपको पूछा गया फोर्थ स्टेज ऑफ लेबर का, तो यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर कर देना ऑप्शन सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, relationship of long axis of foetus to long axis of uterus is called. यहाँ पे आपको एक डेफिनेशन दी गई है जो आपको बताने की किसकी डेफिनेशन है। रिलेशनशिप, किसका रिलेशनशिप, फिटस के लॉन्ग एक्सिस का और यूट्रस के लॉन्ग एक्सिस का, इन दोनों का जो रिलेशनशिप है इसे क्या कहते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना है ऑप्शन फर्स्ट लाई, इसको बोलते हैं लाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Hypertension with proteinuria and convulsions is related to. आपने एक्लेम्पसिया प्री एक्लेम्पसिया पढ़ा होगा, लेकिन यहाँ पर आपको पूछा गया कि हाइपरटेंशन हो रखा है साथ ही प्रोटीन्यूरिया है, ये दोनों कंडीशंस में ही होता है, यानी इतनी तो दोनों कंडीशंस में ही होगी।
एक्लेम्पसिया में भी होगा और प्रीक्लेम्पसिया में भी होगा। लेकिन यहाँ पे एक वर्ड और दिया गया कन्वर्जेंस। जो कन्वर्जेंस वर्ड आता है तो आप समझ जाइएगा, यहाँ पर जो पूछा गया आपको, यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना है ऑप्शन फर्स्ट इक्लेम्पसिया, यानी कि हाइपरटेंशन भी होगा, प्रोटीन यूरिया भी होगा और कन्वर्जेंस भी आएंगे। कौन सी कंडीशन में? इक्लेम्पसिया की कंडीशन में। अगर प्रीक्लेम्पसिया पूछा होता तो सिर्फ आपको हाइपरटेंशन विथ प्रोटीन यूरिया ही क्वेश्चन में मिलता, तो ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a gather technique is used to organise the elements in which of the following process, which of the these process, यानी कि जो गैदर टेक्निक है ये यूज ली जाती है कौन सी प्रोसेस के लिए, कौन सी प्रोसेस के लिए गैदर टेक्निक यूज ली जाती है, ये सिंपली आपको पूछा गया। और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन भी यहाँ से बनता है, क्योंकि बार एक दो बार मैंने पहले भी बताया, जो G A T H E R है इसमें से एच का मतलब कभी कभार पूछ लेते हैं, टी का मतलब पूछ लेते हैं, आर का मतलब पूछ लेते हैं। तो ये जो गैदर टेक्निक है ये किसकी टेक्निक है? काउंसलिंग की टेक्निक है, यानी काउंसलिंग जो प्रोवाइड की जाती है ये गैदर टेक्निक काउंसलिंग के दौरान यूज़ की जाती है, यानी काउंसलिंग में गैदर टेक्निक यूज़ की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Major cause of shock in obstetrics is, यानी जो ऑब्स्टेटिक्स है इसका मेजर कॉज, यानी कि ऑब्स्टेटिक्स में जो शॉक होता है उसका मेजर कॉज क्या होता है, ये सिंपली आपको पूछा गया है। तो यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना है option second, placental problem. Placental problem की वजह से शॉक होता है ऑब्स्टेटिक्स में, ये मेजर कॉज है, ध्यान रखिएगा, मेजर कॉज है ऑब्स्टेटिक्स में शॉक का प्लेसेंटल प्रॉब्लम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, dysmenorrhoea due to medical cause is termed as. जो डिसमेनोरिया है, अगर मेडिकल कॉज की बात करें, ड्यू टू मेडिकल कॉज, यानी कि मेडिकल कॉज की वजह से अगर डिसमेनोरिया हो रहा है तो उस टर्म को क्या बोलेंगे? दोस्तों यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना है ऑप्शन सेकंड, सेकेंडरी डिसमेनोरिया। आपने पढ़ा होगा primary dysmenorrhoea and secondary dysmenorrhoea. तो जो सेकेंडरी डिसमेनोरिया है वो मेडिकल कॉज की वजह से होने वाला डिसमेनोरिया होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, brain chemical said to be associated with pre menstrual syndrome is. आपको यहाँ पे पूछा गया कि कौन सा ब्रेन का वो केमिकल है जो पीएमएस यानी कि प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम से जुड़ा है। मतलब अगर किसी पर्सन को पीएमएस होता है तो कौन सा ब्रेन का केमिकल अल्टर्ड होता है जिसकी फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाती है। यहाँ पर आपको जो करेक्ट आंसर करना है वो क्या करना है, ऑप्शन फर्स्ट सीरोटोनिन। जो सीरोटोनिन ब्रेन का एक न्यूरोट्रांसमीटर है, मतलब न्यूरोट्रांसमीटर है जिसको आप बोल सकते हैं, ये जो केमिकल है, ये जो न्यूरोट्रांसमीटर है ये पीएमएस की कंडीशन में क्या हो जाता है, अल्टर्ड हो जाता है, ये अफेक्ट होता है जब किसी पर्सन को पीएमएस यानी प्री सिंड्रोम होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब बिलिंग मेथड और cervical mucus method for fertility is based on. दोस्तों आपने कॉन्ट्रासेप्टिव के अंदर पढ़ा होगा बिलिंग मेथड या फिर सर्वाइकल म्यूकस मेथड। यहाँ पर आपको पूछा गया है कि फर्टिलिटी यानी कि जो बिलिंग मेथड है या फिर सर्वाइकल म्यूकस मेथड है, इससे हम कैसे पता लगा सकते हैं कि फर्टिलिटी हुई है कि नहीं हुई है। ये यहाँ पर जो आपको करेक्ट आंसर करना वो क्या करना, ऑप्शन फोर्थ वेजाइनल डिस्चार्ज। यानी वेजाइनल डिस्चार्ज से हम पता लगा सकते हैं कि फर्टिलिटी हुई है कि नहीं हुई है। तो यहाँ पर जो बिलिंग मेथड है और सर्वाइकल म्यूकस मेथड, दोनों में से एक क्वेश्चन में आपको एक वर्ड देकर भी आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है और दोनों ऑप्शन देकर भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डिपोट मेडोक्सी प्रोजेस्ट्रॉन एसिटेट यानी कि D M P A an injectable contraceptive must be injected at least every. जो D M P A contraceptive जो इंजेक्शन आता है ये मेनली कब लगाया जाता है ये आपको पूछा गया है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर कर देना ऑप्शन फोर्थ थ्री मंथ्स, यानी कि ये हर तीसरे महीने पे डी एम पी ए लगता है, ये कॉन्ट्रासेप्टिव होता है जो इंजेक्शन फॉर्म में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the form filled to record monthly statement of all M T Ps medical termination of pregnancy done is. देखिए यहाँ पर भी कंप्यूटर का ही क्वेश्चन है। जब आप एच डब्ल्यू सी पे बैठ जाएंगे तो वहाँ पर आपको या तो टैबलेट या फिर आपको जो मतलब लैपटॉप हो आता है वो आपको दिया जाएगा और वहाँ पर जो भी डाटाज होते हैं वो आपको वहाँ पर अपलोड करने होंगे। दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको पूछा गया कि जो फॉर्म आप फिल करते हैं रिकॉर्ड मंथली स्टेटमेंट का जो आप फॉर्म फिल करेंगे एम टी पीज़ का, तो वो फॉर्म होगा वो कौन सा होगा, फॉर्म सी होगा या फॉर्म सेकंड होगा, फॉर्म फर्स्ट होगा या फॉर्म थर्ड होगा। दोस्तों यहाँ पर जो आपको करेक्ट आंसर करना वो क्या करना, ऑप्शन सी फॉर्म सेकंड। जो फॉर्म सेकंड होता है उसमें मंथली स्टेटमेंट को रिकॉर्ड किया जाता है एम टी पीज़ की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, all of the following are complication of teenage pregnancy except. जो यहाँ पर दिए गए हैं सभी क्या है, टीन एज प्रेगनेंसी के कॉम्प्लिकेशन है एक को छोड़कर। तो यहाँ पर जो आपको करेक्ट आंसर करना वो क्या करना, ऑप्शन डी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी। ये एक क्या नहीं है, कॉम्प्लिकेशन है टीन एज प्रेगनेंसी के। बाकी जो कॉम्प्लिकेशंस मतलब बाकी जो ऑप्शन है ये सभी क्या है, टीन एज प्रेगनेंसी के कॉम्प्लिकेशंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हेड्स यानी H E A D S HEADS assessment helps to discuss issues with. जो हेड्स असेसमेंट है ये हेल्प करता है, ये असेसमेंट में हेल्प करता है, लेकिन किसकी असेसमेंट में हेल्प करता है, हेड्स जो टेक्निक है यहाँ पर ये किसकी असेसमेंट में हेल्प करता है। दोस्तों यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना है एन एडोलसेंट्स, ऑप्शन जो फोर्थ है वो आपको यहाँ पर करेक्ट आंसर कर देना है। एडोलसेंट्स का अगर असेसमेंट करना हो तो उसमें जो हेड्स असेसमेंट है वो आप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Shigella is responsible for causing, जो सीजेला माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो कौन सी बीमारी कॉज करता है। यहाँ पर कुछ डिसेंट्रीज के नाम दे रखे हैं। यहाँ पर जो आपको करेक्ट आंसर करना है वो क्या करना, option first bacillary dysentery. Bacillary dysentery में क्या होता है, जो सीजेला होता है ये इसका पॉजिटिव एजेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, most common type of arrhythmia is, आपको पूछा गया कि एरिथमिया का मोस्ट कॉमन टाइप कौन सा होता है, तो यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर कर देना option first arterial, arterial fibrillation. जो आर्टियल फिब्रिलेशन है ये क्या है, एरिथमिया का मोस्ट कॉमन टाइप है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, labour pains lasting longer than twenty four hours is termed as, यानी अगर लेबर के दौरान पेन अगर 24 आवर्स से ज़्यादा समय तक रहता है तो इस टर्म को क्या कहेंगे। यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर करना ऑप्शन सेकंड प्रोलॉन्ग्ड लेबर। अगर 24 घंटे से ज़्यादा तक लेबर पेन चलता है तो इसको बोलते हैं prolonged labour. Next and last question आज की इस वीडियो का, बाकी जो रिमेनिंग क्वेश्चन है वो आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत जल्द मिल जाएंगे। देखिए all are features of counselling except, यानी यहाँ पर जो फीचर्स दिए गए हैं वो सभी काउंसलिंग के क्या है फीचर्स है, एक को छोड़कर, एक्सेप्ट से यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया। तो यहाँ पे जो आपको करेक्ट आंसर करना है वो क्या करना है, ऑप्शन सी जजमेंटल। जजमेंटल यहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई काउंसलिंग का फीचर नहीं है। बाकी जो ऑप्शंस आपको दिए गए face to face, two way and patiently listening, ये सभी क्या है काउंसलिंग के फीचर्स है। तो दोस्तों ये थे हमारे thirty five questions part first के, और जो रिमेनिंग 35 क्वेश्चंस है वो भी आपको बहुत जल्द मिल जाएंगे नेक्स्ट पार्ट में। तो दोस्तों आपको वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स को शेयर कर देना है और आपको बने रहना है हमारे साथ में। आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे जो आपके सी सी एच एन के एग्जाम्स में हेल्प करेंगे। दोस्तों फिर मिलेंगे बहुत जल्द नए वीडियो के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिएगा। Thank you so very much.